गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? यस डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू करेंगे अपने प्रीवियस टॉपिक को। प्रीवियस टॉपिक में हम कर रहे थे adverb के एरर्स को। adverb के एरर्स की एक सीरीज हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके थे। आज हम कुछ और एरर्स की प्रैक्टिस करेंगे। ये इसलिए क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स को एरर को फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो हमारे लिए हर एक स्टूडेंट जो है वो इम्पोर्टेंट है, इसीलिए हम आज इस सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा adverb बेस्ड लेक्चर होगा वो ओनली फॉर द PYQs series होगा, इसलिए जब आप पीवाईक्यूज को अटेम्प्ट करें तो कोई इफ बट आपके माइंड में ना रहे, इसलिए आज एक लेक्चर और आपके लिए होने वाला है। So without wasting your time, now we start the topic. If you have any problem regarding the voice quality or the picture quality, then write down in the comment box and जल्दी से ज्वाइन कीजिएगा क्लास को। एंड अगर आपने adverb की क्लासेस नहीं देखी है तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि adverb जो है हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं अपने यहाँ पर, और आपको डिस्क्रिप्शन लिस्ट में सारे लेक्चर्स के लिंक मिल जाएँगे। जो भी स्टूडेंट adverb को लेकर थोड़ा बहुत टेंस में, टेंशन में रहता है कि मुझे adverb नहीं आती है भाई, तो वहाँ पर वो बहुत आसानी से हमने बिल्कुल बेसिक पॉइंट से लेकर उसको ट्रांसलेट करने की कोशिश की है। हाँ जी, चलिए देखिए 21 जो हमारे एरर थे वहाँ तक हमने इनको कंटिन्यू कर लिया था। आज हम 22 से स्टार्ट करेंगे। Yes, here no doubt developments in urban areas are too satisfying, but rural areas are still to be explored. First of all, आप देखो हम अभी adverb के एरर कर रहे हैं, तो जब भी आप एरर फाइंड आउट करो ना तो क्या देखना है आपको, in which section the adverb is in, किस सेक्शन में आपके adverb शामिल है। हम कहें no doubt developments in urban areas. अब यहाँ पर जो है हमारे पास क्या, इस किसी पार्ट में हमारे पास adverb ही नहीं है। अब बहुत सारे स्टूडेंट गेस वर्क करने लग जाते हैं, ए में है, बी में है, सी में है। तो यहाँ पर जो है जब आपके पास बी पार्ट में, ए पार्ट में adverb ही नहीं है तो आप ए बी पार्ट पर दिमाग क्यों खराब करेंगे, आप किधर जाइए सीधा। हम कहें हमने पढ़ा है भाई टू वर्ड जो होता है ना हमारे पास वो adverb का होता है, तो हमने कहा कि टू में हमारे पास क्या है भाई, adverb है। नेक्स्ट हम कहें कि स्टिल भी हमने सुना है कि adverb है, तो मतलब हमारे पास बी और सी पार्ट को समझना है, बाकी हमें कोई जरूरत नहीं है। बी और सी पार्ट के adverb को देखना है क्या वो राइट प्लेस पर है, राइट मीनिंग को डिस्क्राइब कर रही है। अगर हाँ तो नो एरर के साथ जाना है, अगर ना तो फिर हम यहाँ पर एरर को फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर देखो हमने स्टिल की बात की, तो स्टिल जो है वो हमारे पास क्या हमें बताया जाता है कि स्टिल जो है वो आपकी बी की फॉर्म के बाद यूज होता है, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब के बाद जनरली उसे यूज किया जाता है, तो वो बी की फॉर्म के बाद है।
ठीक है, तो वहां पर वो अपनी जगह ठीक है। देन हम आते हैं टू पर। टू हमें बहुत बार इनफ, इनफ ऑफ एवरीथिंग, कोई भी चीज जो जरूरत से ज्यादा है उसके लिए हम टू वर्ड यूज करते हैं, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग। अब यहाँ पर जितना मोर देन इनफ की सेंस में होगा वहां पर टू यूज करेंगे, एंड टू को हम नेगेटिव सेंस में यूज करते हैं, मतलब जितना आपको रिक्वायर्ड नहीं था उतने से ज्यादा हो गया, दैट इज टू। हम कहते हैं ना टू मच हो गया, अब नहीं, अब प्लीज टॉलरेट नहीं हो रहा है। सेम तो यहाँ पर too satisfy, satisfying is a positive word and too is a negative word, तो दोनों का कोलैबोरेशन साथ नहीं हो सकता। तो यहाँ पर जो है हम क्या कहेंगे कि टू को यूज नहीं किया जाना चाहिए था। So the error is in a C section. Clear? Come on the next sentence. If you watch him closely you will find that he has all bites to be a teacher, to be a leader, but as a politician he has proved only too worthless. अब देखो यहां पर हमने कहा क्लोजली, क्लोज के साथ एल वाई जुड़ गया, क्लोजली। अब हम कहें यस, हम एल वाई वाली वर्ड्स को क्या मानते हैं? adverb मानते हैं, यस मानते हैं। अब जो adverb होती हैं वो एल वाई वाली जनरली किसमें कंसीडर की जाती है? मैनर में। और मैनर जो है वो हमें how you work, how your action work, how का हमें जवाब देता है। तो आप वर्ब से हाउ का क्वेश्चन पूछिए और फिर देखिए कि ये सही जगह पर है या नहीं। How you watch him closely, तो सही आ रहा है भाई, मैंने बिल्कुल नजदीक से उसको देखा। और adverb of manner generally object के बाद आती हैं या वो वर्ब के बाद भी आ सकते हैं अगर ऑब्जेक्ट अननेसेसरी है या इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को यूज किया गया है। तो यहाँ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है इसलिए हम क्लोजली को उसके बाद रख रहे हैं। तो हमने क्या देखा कि ये जो पार्ट है इसमें जो adverb है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पॉइंट पर यहाँ पर हमारे पास कोई adverb नहीं है, चलिए चलते हैं। All bites to be a leader but as a politician, यहाँ पर भी हमारे पास कोई adverb नहीं है। He has proved only to, only भी है एंड टू भी है, दोनों चीजें हमारे पास adverb की सेंस में आ गई। हमने कहा कि ओनली जो है जनरली हम adverb के प्लेसेस जानते हैं, पोजीशन ऑफ adverbs जानते हैं कि adverb जो है सेंटेंस के स्टार्टिंग में यूज हो सकती है, adverb मिड में यूज हो सकती है, बिफोर मेन वर्ब यूज हो सकती है and as an object use हो सकती है। जनरली हम adverb की प्लेसेस को इस तरह से क्लासिफाई करते हैं। बट यहाँ पर हमें क्या देखना है कि जो ओनली adverb होती है वो आपकी जिस भी पार्ट को क्लासिफाई करती है, जिस भी पार्ट को पॉइंट आउट करती है, वही उसका प्लेस आ जाता है, इसका फिक्स नहीं होता है। जिस तरह हम कहें कि जो आपकी मैनर है वो लास्ट, लास्ट में रखा जाता है, टाइम जो है वो हमेशा लास्ट में रखा जाता है। तो ये जो वर्ड है ये आपका कोई फिक्स प्लेस नहीं रखता, जिसको ये क्लासिफाई करेगा उसी के सामने ये यूज हो जाएगा। ठीक है भाई, तो ओनली यूज हो गया आपका। फिर हमने कहा वर्थलेस, वर्थलेस मतलब बेकार, और अभी बताया आपको कि टू जो है वो नेगेटिव वर्ड्स के आगे यूज होता है, तो यहाँ पर टू के आगे वर्थलेस है, मतलब टू भी जो है वो अपनी जगह ठीक है। तो क्या कहेंगे हम, यहाँ पर जो भी adverb है वो सारी की सारी राइट पोजीशन में है, so there is no error in this sentence. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, she was so emotional stable that she was not moved by their decision to suspend her. अब देखो, how she stable, how she stable, इससे क्वेश्चन पूछते हैं हम, तो हम क्या कहेंगे, adverb of manner जो है वो एडजेक्टिव में एल वाई ऐड करके क्रिएट होती है। तो how she stable, emotion stable नहीं, इमोशनली स्टेबल होना चाहिए था यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है क्या आना चाहिए था हमारे पास, एल वाई आना चाहिए था। So the error is in the B section. Next is after careful examine the medicine installed in the laboratory, he wrote a detailed report and submitted it to the higher authorities. देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है कहीं पर भी adverb, यहाँ पर जो है हाउ ही एग्जामिन, अगेन हम वही पूछेंगे, तो यहाँ पर केयरफुली ना होकर क्या होना चाहिए था, carefully examine. So here we have the four sentences. In the first sentences, to is not used at the appropriate place, so the error is in the D section, uh, sorry, C section, and here there is no error in the 23rd number sentence because closely is also at the right place and only two is also at the right place, so there is no error in this sentence. And the next one is here the error is in the B part because they use the adjective, not the adverb, but we have to convert it into the adverb, so we use ly in the emotion. Next is same the 24 question, careful is replaced with the ly carefully. Now we move on the next point. We have now reliable learned that he was involved in the bank robbery. Again, how you learn? Reliably learned. तो यहाँ पर भी हमारे पास क्या आना चाहिए था, ly आना चाहिए था। इसको क्विकली इसलिए करवाया क्योंकि सेम बाकी किसी पार्ट में हमारे पास adverb नहीं है, so why we wasting the time in unnecessary points.
Now, not better price can you avail yourself amid the kind competition we have in the market today. Here you can see, यहाँ पर हमारे पास टुडे वर्ड है एंड नॉट वर्ड है, दो adverbs है भाई हमारे पास। एट टुडे अभी अभी जस्ट एक मिनट पहले आपको बताया कि जो भी आपके पास टाइम गिवन adverbs हैं, adverb of time आपको जो टेंसेस के बारे में बताती हैं, येस्टरडे है, टुडे है, टुमारो है, नेक्स्ट मंथ है, लास्ट मंथ है, ये सारी चीजें आपकी किसके लिए यूज होंगी? वो आपकी यूज होंगी सेंटेंस के लास्ट में। ठीक है भाई। अब यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं, हमारे पास आया नोट। एक आपकी adverb होती है नो एंड एक होती है नॉट। नोट को हम कहाँ कंसीडर करते हैं? बिटवीन द हेल्पिंग वर्ब। आप between helping verb and main verb के सेंटर में इसको रखते हैं। जिस तरह आप लिखते हैं डज नॉट लाइक, तो यहाँ पर this one is the main verb and this one is the helping verb and we put not between them. But no, no को हम एज अ सब्जेक्ट कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि आप पूरे सेंटेंस का डू यू वांट टू गो आप रिप्लाई कर सकते हैं नो, तो वो जो आपके पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई कर रहा है। तो वहाँ पर हम क्या कहें कि नो जो है एज अ सब्जेक्ट आ सकता है, नॉट एज अ सब्जेक्ट नहीं आ सकता। तो इन्होंने जो है क्या लगा दिया भाई, यहाँ पर नोट लगा दिया। तो हम क्या कहेंगे, the error is in the A section and we have to replace not. हमें रिप्लेस करना होगा नॉट को किसके साथ, नो के साथ। Let's move in the next sentence. The universe is still a mystery. अभी बताया आपको, देखिए स्टिल जो है वो हमारा बी की फॉर्मेशन के बाद आता है, तो बी की फॉर्मेशन के बाद आया मतलब इस पार्ट में कोई एरर नहीं है हमारे पास। A mystery to our scientist because it is fairly too big to explore. अब हमारे पास यहाँ पर आया फेयरली भी हमारे पास एक adverb है एंड टू भी हमारे पास एक adverb है। तो यहाँ पर फेयरली का मतलब एवरेज एंड टू का मतलब एक्सपेंसिव, तो दोनों चीजें जो है, सॉरी एक्सपेंसिव नहीं, टू का मतलब एक्सेस। तो एवरेज एंड एक्सेस, कोई चीज या तो एवरेज होगी या एक्सेस में होगी, दोनों पॉइंट्स नहीं हो सकते। तो यहाँ पर हम जो है दोनों को एक साथ यूज नहीं कर सकते। So the error is in the D section. Clear? Let's move.
He looks a little concerned about the financial crunch his company has incurred. A little मतलब उसने थोड़ा बहुत कंसर्न दिखाया. A little concern is okay here, so there is no error in the A section. Next, there is no adverb in the B section. Let's move on the C section. Incurred while he should have gone. अब यहाँ पर भी C section में भी हमारे पास कोई adverb नहीं है. Let's move in the D part. Uh, deep into the matter and discovered the real cause of the disaster. Has incurred while he should have gone. How he gone? Take the answer. How he gone? Not deep, deeply into the matter. उसने बहुत गहराई से मैटर को सोचा. दैट्स व्हाई यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे? डीप यूज ना करके डीपली को यूज करेंगे. थोरोली, बहुत डीपली उसने सोचा उसके बारे में. Next is his preparation is not up to mark, so I am little worried about his performance in the examination. हम तो बोलते हैं not up to the mark, हमारी प्रिपरेशन जब हमारी not up to the mark होती है, सही है भाई. So I am little worried, तो मैं थोड़ा सा चिंतित था, ठीक है. His performance in the examination, so there is according to me no error in this sentence, everything is all right. Next is India is enough prepared to host any kind of game. However, the Olympic Committee has several misgivings about the feasibility. Yes, देखिए, enough prepared. हमारे पास जब enough word आता है भाई, क्या आता है हमारे पास? Enough word आता है। तो जब ये enough word आता है तो हम इसको किसमें, एडजेक्टिव की सेंस में भी यूज करते हैं एंड adverb की सेंस में भी यूज करते हैं, ठीक है। जब ये एडजेक्टिव होता है तो हम क्या लिखते हैं? नाउन प्लस इनफ लिखते हैं, ठीक है भाई। और जब ये adverb होती है तो ये verb plus sorry enough plus adjective लिखेंगे।
देखिए, बताइए जरा मुझे, इनफ के बारे में जनरली आपने बहुत कुछ सुना होगा, एंड इनफ जो है वहाँ से हमने जब आपको बताया था तो वहाँ से हमारे पास क्वेश्चंस भी आते हैं। जब हमने फिलअप्स किए थे उसमें भी आपको बताया था। मैं एक क्वेश्चन यहाँ पर लिखना चाहूँगी जो जस्ट वेट मैंने आपसे पूछा था यहाँ पर, just wait, I think this is not, yes yes yes, wait, just wait, before a noun. Here we can say अगर हम इनफ को यूज करते हैं तो वो आपका एज एन adverb अगर यूज हुआ है, वो सेंटेंस जो है आपका दूसरी बुक में है भाई, यहाँ पर हम उसे नहीं कह सकते, तो उसे हम क्या कहेंगे कि वो वर्ब के बाद में यूज होगा। और अगर वो एडजेक्टिव के सेंस में यूज है तो उसे हम क्या कहेंगे कि वो आपका क्या है, वो आपका पहले यूज होगा, नाउन या प्रोनाउन से पहले। ठीक है, तो हम क्या कहें, इनफ प्लस एडजेक्टिव या फिर हम कहें नाउन या फिर प्रोनाउन जो है यहाँ पर हो सकता है हमारे पास। और अगर वो यहाँ पर एडजेक्टिव है या फिर वर्ब है तो उसे हम क्या कहेंगे, adverb कहेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, प्रिपेयर्ड वर्ब है, तो इसे जो है वर्ब से पहले नहीं होना चाहिए था, वर्ब के बाद में होना चाहिए था। तो हम क्या कहेंगे, इंडिया इज प्रिपेयर्ड इनफ। तो हम कह सकते थे कि हमारे पास जो है इनफ इज एन adverb. अगर आप यहाँ पर अब मान लो बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चन आ सकता है, हाँ जी, कुछ स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चन आ सकता है कि ये हमें अभी तो पता है कि adverb का एरर है, जब हम एग्जाम में बैठेंगे तो हमारे पास जो है वो मिसलेनियस होंगे, तब हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। यस, आपका क्वेश्चन बिल्कुल राइट है, बट वहाँ पर आपको ये देखिए, आपको ये देखना है प्रिपेयर्ड वर्ड जो है वो आपका एडजेक्टिव नहीं है, प्रिपेयर एक वर्ब है और वर्ब से पहले इनफ आया है तो वो तो जनरली गलत ही हो गया ना, क्योंकि अगर आपका इनफ पहले आया है तो उसके बाद आपको नाउन, प्रोनाउन या दूसरा एडजेक्टिव मिल सकता है, वर्ब नहीं मिल सकती। तो भी आप जो है इस सेंटेंस में क्या फाइंड आउट कर देंगे, एरर फाइंड आउट कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखो भाई, people living in urban areas have been making comparatively more progress than those living in rural areas. So here you can see living areas. This one is the living. Comparatively more. हमने कहा हमारे पास दो डिग्री यूज हो गई, तो हम दो सेम डिग्री जो है वो यूज नहीं कर सकते। So there is an error in the C section. Next is your friend is looking relatively more confused, so you have to make him understand the things in the best possible manner. Your friend is looking relatively more, relatively confused और more confused. आप या तो ये कह सकते हैं रिलेटिवली कंफ्यूज्ड है या फिर मोर कंफ्यूज्ड है, दोनों को हम साथ में यूज नहीं करेंगे। So the error is in the B section. Let's move in the next part. We searched for a doctor far and away. देखिए कितना आसान क्वेश्चन है। हम कह रहे हैं फार एंड अवे, तो फार भी वही मीनिंग रखता है एंड अवे भी वही मीनिंग रखता है, तो फिर हमारे लिए प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? तो हम क्या कहेंगे, हमारे पास जो है वो बी सेक्शन क्या है भाई, एरर में इंक्लूड हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, mostly of the newly required officer have no experience in the banking sector. अब देखो आपको प्रोनाउन की एक्सरसाइज किया करवाई गई है भाई, प्रोनाउंस करवाए गए हैं, एडजेक्टिव्स करवाए गए हैं, ठीक है, और उसमें आपको इनडेफिनेट्स बताए गए हैं, उसमें आपको बताया गया है मोस्ट वर्ड उसमें आया होगा आपके पास, मोस्ट पीपल वर्ड आ जाए तो एडजेक्टिव हो गया and most of the people आ जाए तो प्रोनाउन हो गया। और इसी के पैरेलल हमने क्या किया भाई, हमने adverbs भी की हैं। adverbs हमने की हैं, हमने क्या है, adverb of time होता है हमारे पास, adverb ऑफ प्लेस होता है हमारे पास, adverb of manner है हमारे पास, adverb ऑफ रीजन है, adverb ऑफ एफर्मेशन है, नेगेशन है, कंट्रास्ट है, कंटेंट है, रिजल्ट है, रीजन है, एक्सटेंट है, रिलेटिव है एंड इंटेरोगेटिव है। लेकिन उनमें कहीं भी हमारे पास मोस्टली वर्ड नहीं, मोस्टली यहाँ पर ना यूज होके हम क्या यूज करेंगे, मोस्ट ऑफ द न्यूली। तो यहाँ पर हमारे पास एल वाई जो है वो अननेसेसरी यूज किया गया है। हमारी जो एग्जैक्ट फॉर्मेशन होगी वो क्या होगी, most of the newly required officers.
So the error is in the A section. The next one is Mr. Shankar was looking pay at the new here new, यहाँ पर जो है ये वर्ड जो है थोड़ा सा मिसप्रिंट है, new wanted visitor who showed no sign of leaving the rooms. Here is the printing, printing mistake, so please remove this sentence. Let's come on the next point. In spite of a thoroughly search of the business premises, the tax authorities could not find any discriminate documents. In spite of, in spite of मतलब के बावजूद, एक गहन अध्ययन के बावजूद, in spite of a thoroughly search मतलब डीपली सर्च करने के बाद, how they search, L Y वाला जहाँ भी दिखे ना उसके आगे वर्ब के आगे हाउ लगाकर देख लो, फिर पता चल जाएगा जो एल वाई वर्ड है वो सही है या नहीं है। ठीक है भाई, तो यहाँ पर हमने सर्च के आगे हमारे पास एल वाई था, तो हम यहाँ पर जो है वो पूछ रहे हैं हाउ लगाकर, how they search, thoroughly search, तो हम कहेंगे कि हमारी ये adverb तो बिल्कुल एग्जैक्ट है। नेक्स्ट पॉइंट पर आएँगे, यहाँ पर हमारे पास कहीं पर भी adverb ही नहीं है, so there is no doubt. So authorities could not find any discriminate documents. Here again there is no adverb in the section, so we can say there is no error in this sentence. Let's move on the next point. Mahesh thought that he would pass in the examination, although he did not answer most of the means correct. Mahesh thought that he would pass. So यहाँ पर thought हमारे पास वर्ब हो गई, that conjunction हो गई, ये फिर आपके पास वर्ब हो गई, तो यहाँ पर adverb ही नहीं है। Although यद्यपि, सही है भाई, ऐसी यूज होती है, तो इस पार्ट में भी हम कहें कोई हमें एरर नहीं दिख रहा। नेक्स्ट है he did not answer most of the, अभी कहा हमने मोस्ट तो मोस्ट ही होता है, मोस्ट ऑफ द मीन्स। अब यहाँ पर मीन्स को हम क्या मानेंगे, शाबाश बताइए। जिस भी स्टूडेंट ने adverb की क्लास लगाई हुई है वो फटाक से इसका आंसर देगा भाई मुझे, जल्दी सी, बहुत ही इजी है। देखिए यहाँ पर हम कहेंगे most of means correctly, how he answer, आप कैसे उसने आंसर नहीं दिया, उसने करेक्टली जवाब नहीं दिया, तो आप यहाँ पर जो है करेक्ट ना होकर क्या होना चाहिए था हमारे पास, करेक्टली वर्ड होना चाहिए। So the error is in the C section. चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। सम एक्ट्रेसेस स्पीक सॉफ्टली, देखो यहाँ पर देखो स्पीक से हाउ लगाकर पूछ लो, How they speak? They speak softly. But the gallery goers hear them. अब gallery goers, how they hear them? How they hear? Clearly. तो यहाँ पर इन्होंने लिख दिया क्या? क्लियर। तो हमारे पास से एरर कहाँ पर आ गया? सी सेक्शन में आ गया। देखिए कितने आसान है। चलिए भाई नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट होगा since it was difficult for them. अब सिंस सेंटेंस के स्टार्टिंग में आ सकता है एंड वो अपने पास बाद जो है वी टू को कंसीडर करता है, सो ये अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। For them to negotiate in their own language they used a universal understood form of sign language. तो यहाँ पर यूज्ड अकेला है, पास्ट की बात कर रहे हैं भाई। Since it was difficult to for them to negotiate in their own language, but यहाँ पर यूज्ड टू होना चाहिए था, यूज्ड नहीं। So the error is in the B part. हालांकि ये हमारी adverb से अलग हो गया, बट फिर भी वर्ब का पार्ट है। He was fortunately not there at that time of the accident. अब हाउ, हाउ तो नहीं, लेकिन ये वर्ड जो है आपका हाउ की तरह मैनर नहीं है ये। फॉर्चुनेटली जो है वो आपका सेंटेंस के स्टार्टिंग में आता है, not after the verb. So here is the position error. हम क्या कहेंगे? Fortunately he was not there, सौभाग्य से वो वहां नहीं था एक्सीडेंट के समय। चलिए, Poonam stated to him as blunt as she could the reason why she was opposed to his thoughtless suggestion. Stated to as, as जो है वो आपका इक्वल चीजों के लिए आता है। हमें यहाँ पर ये एज की जगह किसको यूज करना चाहिए था? सो को यूज करना चाहिए था। So the error is in a A part. Next is any woman who is certain of her judgment is sure a match for a man who does not know his own mind. Who is certain? Any woman who is certain of her judgment, जो अपने जजमेंट को लेकर सर्टेन है, is sure a match. How surely आना चाहिए according to me, surely a match for a person. So the error is in the B part. देखिए स्टूडेंट्स, हम जो है वो जब एरर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं सिर्फ आपको ए बी सी डी नहीं करवा रही हूँ, इसमें ए पार्ट में हो गया, इसमें बी पार्ट में हो गया, इसमें सी पार्ट में हो गया।
हम उसके साथ आपको उनके सॉल्यूशन भी बता रहे हैं कि सेम क्वेश्चन अगर आपको ना मिले, वो क्वेश्चन अगर आपको किसमें मिल जाए, कन्वर्ट होकर मिल जाए, तो आप क्या करेंगे। ठीक है, अगर वो सेंटेंस आपको कन्वर्ट होकर मिल जाए और राइट सेक्शन में मिल जाए, तो अगर वहाँ पर आपने अभी देखा कि यहाँ पर जो है टू के साथ जो है नेगेटिव वर्ड नहीं आना चाहिए, तो टू के साथ नेगेटिव वर्ड ही दे, सॉरी पॉजिटिव वर्ड नहीं आना चाहिए, टू के साथ नेगेटिव वर्ड ही दे दिया, पॉजिटिव ना दिया उन्होंने, तो वहाँ पर हम समझ जाएँगे कि वहाँ पर उसमें हमें नो एरर के साथ जाना है। इसलिए सिर्फ एरर को निकालने का मतलब नहीं है, एरर को करेक्ट करना भी आना चाहिए। लेकिन ये तभी होगा जब आप ग्रामर में क्या है, फ्लुएंट हो जाएँगे। ठीक है, अब की बार आपको ग्रामर थोड़ा सा अच्छे से करना होगा, वोकैब का सेक्शन भी अच्छे से करना होगा। जल्द ही एक नया सा ट्रैक आपके लिए न्यू ईयर स्पेशल पर हम लेकर आने वाले हैं, जहाँ पर आपको एक एनडीए का स्पेशल पैटर्न बताया जाएगा कि हम क्या आपको प्रिपरेशन करवाने वाले हैं, किस तरह की प्रिपरेशन करवाने वाले हैं। एक बिल्कुल ही शानदार पैटर्न होगा, एक बहुत ही अच्छा ऑफर आपके लिए आने वाला है। सो जुड़े रहिएगा xamhut के साथ। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो है मैंने 44 सेंटेंसेस सोल्व कर दिए हैं। ये जो है 2 से 3 सेंटेंसेस आपके लिए छोड़े हैं, आप जो है इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कम से कम 3 क्वेश्चंस के आंसर्स तो मुझे रिप्लाई कीजिएगा ही कीजिएगा। एंड यहाँ तक जितने हमने एरर किए उनमें आपको कितना समझ में आया है, कहाँ पर प्रॉब्लम आई है, कहाँ पर आपको डाउट क्रिएट हुआ है, कौन से कंसेप्ट अनक्लियर थे, वो प्लीज मेंशन जरूर कीजिएगा अपने सेक्शन में। एंड मैं यहाँ पर आपके लिए जो है कल पीवाईक्यूज सीरीज लेकर आने वाली हूँ adverb से रिलेटेड। एंड वहाँ पर जो पीवाईक्यू सीरीज होगी वो जस्ट ओनली एनडीए बेस्ड नहीं होगी, हम हर एग्जाम के लिए जो है वो टारगेट करेंगे। SSCCGL के लिए भी पैरेलल आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं, बैंकिंग के लिए देख सकते हैं। अगर आप एमटीएस जीडी कर रहे हैं तो उनके लिए बेसिक इजी लेवल लेते हैं हम। एयरफोर्स के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे चैनल को। एंड इसके पैरेलल जो है वोकैबुलरी सेक्शन आपको जल्द ही देखने को मिलने वाला है। So without wasting your time जल्दी सी क्लासेस को ज्वाइन कीजिए और न्यू ईयर से रेजोल्यूशन कीजिए कि जो आपसे 23 में मिस्टेक्स हुई हैं, जो आपने टेस्ट को क्रैक करने में कहीं ना कहीं लेजीनेस शो किया है या कहीं ना कहीं बैड लक रहा है या कहीं हमारी वीकनेस रही है, तो हम उस वीकनेस को, लेजीनेस को एंड हमारा जो भी ड्रॉबैक रहा है उसको हम छोड़ देंगे और एक नई एनर्जी के साथ फाइट करेंगे। सो, उस एनर्जी के साथ हम आपके साथ जुड़े हुए हैं, जुड़े रहिए डॉक्टर मुकेश के साथ। Thanks a lot dear students.